असलाम अलेकुम वेलकम बैक टू मेगी चैनल कैसे हैं आप सब अमीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खेरियस से होंगे आज मैं आपसे बहुत ही मज़े की रैसिपी शेयर कर रही हूँ तो चले जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं अपनी वीडियो बिसमिल्लाइब रुख्व मैं चॉप कर लिए में अब कर लिए हैं और अब इसको कुक कर लेते हैं तो यह पर मैंने कड़ाई लिए हैं और उसमें डाल रही हूं 2-3 टेबलिस्पून ओईल सबजियां आप अपनी मरजी से कोई सी भी ले सकते हैं लेकिन ये सबजियां इसमें अच्छी लगती है तो लाल वाली शिमला मिर्च मैंने 1 कब ली है यालो वाली शिमला मिर्च मैंने 1 कब ली है, ग्रीण वाली 1 कब गाजर ले लिया है मैंने एक कप और ग्रीन अनियन ले लिया है उसका ग्रीन वाला पार्ट वो भी है एक कप और एक कप मैने सूीट कॉर्ण ले लिया है वाई किया हुआ है वो पका हुआ है तो वो ले लिया है और सबसे पहले देखें सबजियां सारी डाली है दो तीन मिनट सबजियों को पहले पका लेंगे और युद्धिक स्बजियों अर फिर एट किया सौगी सी हो जाए बिल्कुल जादा आपको पकाने की जरूरत ही उन्हाँ क्रिस्पी थोड़ी सी ना सब्जियां रहनी चाहिए वो अच्छी लगेंगी तो यहां पर बाइंडिंग करने के लिए मैं इस्तमाल कर रही हूं आलू का बॉयल किये हुए मैंने आलू ले लिए हैं अच्छी तरह से हो जाएगी तो यहां पर आलू ढालने के बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और फिर इसके बाद अरी प्याज एड़ कर रही हूं यह बिल्कुल लास्ट में मैं अड़ कर रही हूं यहां पर रैट चिली डालना भूल गई थी यनि कुटिको ल थाल मिर्च वन टीस्पून मैंने यहां पर लास्ट में ही एड कर दिया है बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है तो स्टफिंग हमारी रिडी हो चुकी है जितनी देर में आटे को रेस्ट मिलता है उतनी देर में ही स्टफिंग रेडी हो जाती है तो बहुत ही जट पड क्पोड़े बनाने हैं जितना बड़ा साइज आपको ट। का चाहिए आप उतना बड़ा आक साइज का बना सकते हैं वैसे नॉर्मली टैकोज थािस ज्टा बड़ाgentina इसब की कदंग कर लिये और एक पेडा है बस इसको बेल लेंगे इसको सबता के लिए मैंने यहां पर एक सबंदरिया, दानिया रहा ही इससे छोटा भी बना सकते हैं अगर आपके पास कोई प्याला हो किसी भी तरह का तो आप उससे कट कर सकते हैं अपने हिसाब से तो यहां पर देखे मैंने फ्राइपन ले लिया है इसको गरम कर लिया है और इसमें यह टैकोज डाल दिये हैं मैंने अच्छा एक बात यह कि इस को निकाल लेंगे हाफ डन करना है इसको फुल डन नहीं करना है तो यह देखें कितने नर्म मुलाहिम से बने हैं इसके टैकोज देखें कितने अच्छे वनें घर पर यह आप भी बना सकते हैं इसी तरीके से तो यहां पर सबसे पहले एक टैकोज ले लिया है मैंने और उसम फ्लेवर आता है टैकोज में तो ये जरूर डालिएगा आप लोग अपने हिसाब से डालिएगा जिसको जादा पसंद ओ तो जादा एड़ कर सकते हैं जिसको कम पसंद हो तो वो कम भी ऑड़ कर सकते हैं अपनी मरजी से तो एक टैकोज हमारा रेडी हो गया है तो यहाँ पर पहुंच चुकी है बरीरा शेफ बरीरा तो यह कह रही दी कि मैं बनाओंगी अपने लिए खुद तो इन्होंने अपने लिए सिर्फ चीज का बनाया है और यह देखें अपने मर्जी चे स्टफिंग की है खुद ही और फिर फोल्ड कर रही है तो इसने मुझे कहा था कि मैं पूख नहीं करूंगी क्योंकि मैं भी चोटी हूं मेरा हाथ जल जाएगा तो मैं आपको से फोल्ड करके दूंगी आप मेरे लिए कुक कर दें तो यहाँ पर मैंने सारे टैकोस रेडी कर लिये हैं और कुछ बरीरा ने भी किये हैं तो बस इस नाग चल्क ता कि पानाए म להोड़ माली उरोटी वह लिगा कि यह को पखा वना जल्दी ही पकती है को छाए थे में जोङना खूर अए बाराद में होती है इतना बहुत जाल दाल द्याया है बस दस चाहिए बारा मिनिट्ट लगते है यह जबर कर DSC तो यह देखें बरीरा वाला है यह जो बरीरा ने बनाया था चीज वाला और जो हमने बनाया था स्टफिंग की थी पोटेटो और वेजटेबिल्स की वह भी बहुत टेस्टी बना है आप जरूर इस रेसिपी को ट्राइ कीजेगा और बच्चों को बना कर दीजेगा तौर्ट क्याते हों यह रेड़ी हो चुका है और बहुत टेस्टी बना है इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजएगा दैसी लेगी वीडियो कैसी लेगी अच्छी लगी हो तो में चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें फिर मिलूंगी अ अलिए साला खयाल, असलाम अलेकुम